जय श्री राम। sanatan gyan ki ganga में आप सभी सुधीजनों का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। आए दिन हमारे दिनचर्या में कुछ शब्द शामिल होते हैं, जैसे श्री, श्रीमान, श्रीमती, जय श्री राम, जय सिया राम, जय श्री कृष्ण, देवी। आइए इस पे थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं और समझ लेते हैं कि यह कब कहाँ पर कैसे प्रयुक्त होता है। जहाँ तक श्री शब्द का संबंध है, श्री जो है ये श्री की उत्पत्ति समुद्र मंथन से हुई है। समुद्र मंथन के पश्चात लक्ष्मी जी निकली और लक्ष्मी जी के निकलने के बाद से विष्णु भगवान के नाम के आगे श्री विष्णु लगा। लक्ष्मी जी का एक नाम श्री है और श्री का शाब्दिक अर्थ लक्ष्मी होता है। तो जैसे हम कहते हैं श्री विष्णु, इसका मतलब कि लक्ष्मी विष्णु हम कहते हैं। जैसे हम कहते हैं जय श्री राम, तो जो श्री राम हम कहते हैं, श्री मीन्स लक्ष्मी हुआ। तो लक्ष्मी और राम का जोड़ी थोड़ा सा बैठता नहीं है, इसलिए इसमें क्या जोड़ी बैठ गया, सीता और राम का जोड़ी बैठ गया। सीता जो है लक्ष्मी के ही रूप है, राम जी जो है विष्णु के ही रूप हैं। ऐसे ही जब श्री कृष्ण कहते हैं हम, तो कृष्ण के नाम से पहले राधे का नाम आ गया, तो राधे कृष्ण बोलिए और श्री कृष्ण बोलिए, एक ही है। श्री राम बोलिए, सिया राम बोलिए, एक ही है। श्री राम जो है तत्सम शब्द है, मूल रूप है, और सिया राम जो है तद्भव शब्द है, देसी शब्द हो गया है, कुछ अवधि मिल करके हो गया है। तो बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि श्री राम का मतलब कुछ अलग होता है, सिया राम का मतलब अलग होता है। श्री राम का वही मीनिंग होता है जो सिया राम का मीनिंग होता है। श्री का अर्थ ही होता है लक्ष्मी, और श्री सब जो शब्द है वो स्त्रीलिंग शब्द है। तब प्रश्न ये उठता है कि जब श्री स्त्रीलिंग शब्द है तो पुरुषों के नाम से पहले श्री क्यों लगता है? श्री राजेश कुमार क्यों लगता है? इसको समझने के लिए हमें थोड़ी सी भाषा की गहनता को समझना पड़ेगा। एक्चुअली होता यह है कि श्री का जो मान रखे, श्री का जो मर्यादा रखे, उसको श्रीमान कहते हैं। श्री मीन्स लक्ष्मी, औरत, नारी। नारी का जो सम्मान करे, नारी का जो मान रखे, ऊंचे ओहदे पर रखे, उसको श्रीमान कहते हैं। और श्रीमान शब्द का धीरे धीरे प्रयोग कम लुप्त होते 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 श्रीमान के बदले हम लोग श्री शब्द का यूज करते हैं। तो ये जो श्री शब्द हम लिखते हैं, श्री भगवान दास लिखते हैं हम, श्री रामचंद्र जी लिखते हैं हम, ये वास्तव में श्रीमान ही है। श्रीमान का यह संक्षिप्त रूप होकर के श्री हो गया है। मूल रूप में श्री जो है स्त्रीलिंग है, और इसीलिए कई लोग बार ये लोग पूछते हैं कि श्री हनुमान जी तो समझ में आता है, श्री बजरंगबली तो समझ में आता है, श्री हनुमान चालीसा तो समझ में आता है, बट श्री दुर्गा चालीसा कैसे कहते हैं? साहब, श्री हनुमान चालीसा जब कहते, श्री हनुमान जी जब कहते हैं तो वो श्रीमान हनुमान जी हुए, और जब श्री दुर्गा माता कहते हैं तो उसमें श्री का अर्थ लक्ष्मी है, और श्री तो स्त्रीलिंग रूप है।
भाषा में श्री जो है स्त्रीलिंग है, उसका पूर्ण रूप श्रीमान है और श्रीमान का स्त्रीलिंग श्रीमती है। <clears throat> तो जब हम अपने घरों में अपना नारियों को, स्त्रियों को, महिलाओं को जब हम सम्मान देते हैं तो उनको श्रीमती कहते हैं। श्रीमती दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, एक श्री प्लस मती। श्री जो है लक्ष्मी हो गई और मती जो है, मती मीन्स गुड बिहेवियर, आचरण, मती मीन्स आचरण, मती जो है वो सरस्वती जी से संबंधित है। तो वो लक्ष्मी जिसमें सरस्वती के भी गुण हो उसको श्रीमती कहते हैं। अक्सर हमारे घर में जो नारियां होती हैं वो, वो लक्ष्मी तो होती ही हैं, उनके आचरण भी वंदनीय होते हैं। वो धन दौलत को संभाल के रखने में लक्ष्मी का काम करती हैं और घर के संस्कारों को बढ़ाने में सरस्वती का काम करती हैं। वो लक्ष्मी और सरस्वती का दोनों का काम करती हैं, इसीलिए उनका नाम, उनके नाम से पहले श्रीमती लगाया जाता है। श्रीमती का संक्षिप्त रूप नहीं बना है, इसलिए नहीं बना है कि श्री तो अपने आप में स्त्रीलिंग है, तो आप श्री लगा लीजिए और नहीं तो श्रीमती लगा लीजिए। क्योंकि श्री शब्द अब प्रयोग होते होते एक जटिल रूप ले लिया है और लगभग अब श्री शब्द पुरुषों के लिए ही प्रयुक्त होता है, इसलिए पुरुषों के नाम से पहले श्री और, और, और महिलाओं के नाम से पहले श्रीमती शब्द का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद से हमारे पहले के ज़माने में ऐसे होता था कि हमारे घर में जो नारियां होती थी उनका सरनेम नहीं लिखा जाता था, उनको देवी बोला जाता था। जैसे किसी का नाम होगा नीरज तो नीरज देवी बोलेंगे। आजकल नया ट्रेंड चल गया है, कोई नीरज dube लिखेगा, कोई नीरज त्रिपाठी लिखेगा, कोई नीरज पांडे लिखेगा, अलग अलग लोग लिखने लगते हैं, सरनेम लिखने लगते हैं। हमारे सनातन संस्कृति में नारियों को देवी का दर्जा दिया गया है। आप अच्छा यह होगा कि घर में जो भी महिलाएं हैं उनके नाम के आगे देवी लगाया जाए, सीता देवी, गीता देवी, नीरज देवी। इसका आचरण पर प्रभाव पड़ता है, इसके रहन सहन पर प्रभाव पड़ता है, इसके घर पर प्रभाव, प्रभाव पड़ता है। तो इस तरीके से श्री शब्द, श्रीमान शब्द, श्रीमती शब्द और देवी जी, जय श्री राम और जय सिया राम, श्री कृष्ण या राधे कृष्ण, इसकी जानकारी हमने प्राप्त की। इसके बाद मिलते हैं, तब तक के लिए जय श्री राम।